ओम शांति। आज 5 मई 2021 है और Aaj ki Murli se बाबा का Vardan है, स्वयं की स्मृति में रह अपने हर कर्म को संयम यानी नियम बनाने वाले अथॉरिटी स्वरूप भव। तो बाबा ने आज हमें अथॉरिटी स्वरूप भव का Vardan दिया और इसकी विधि बताई कि हमें स्वयं की स्मृति में रहना है। और जब हम स्वयं की स्मृति में रहते हैं तो हमारे हर कर्म, हर बोल, हर संकल्प नियम बन जाते हैं। हमें ये पता है कि जैसी हमारी स्मृति होती है वैसे हमारे विचार होते हैं, जैसे हमारे विचार होते हैं वैसे हमारी वृत्ति होती है, और जैसी वृत्ति होती है वैसी दृष्टि होती है, जैसी दृष्टि होती है वैसी हमारी कृति यानी हमारे कर्म होते हैं, और जिस आधार पर हमारी सृष्टि बनती है। तो जब हम अपनी स्मृति को पावरफुल रखते हैं, स्वयं की स्मृति यानी मैं कौन हूँ, मैं आत्मा तो हूँ, लेकिन कैसी आत्मा हूँ? संगम युगी ब्राह्मण कुलभूषण आत्मा हूँ। तो मेरे संकल्प ऑटोमेटिकली इसी आधार पर चलेंगे। मेरी दृष्टि, मेरी वृत्ति, मेरी कृति इसी आधार पर श्रेष्ठ बनेगी। मैं कौन सी आत्मा हूँ? मैं सूर्यवंशी आत्मा हूँ, मैं पूज्य आत्मा हूँ। तो जब हम इन स्मृतियों में रहते हैं, इन स्मृतियों को जागृत करके रखते हैं, तो हमारे संकल्प, बोल, कर्म स्वतः ही श्रेष्ठ बन जाते हैं, नियम बन जाते हैं। तो बाबा ने हमें साकार बाबा का भी एग्जाम्पल दिया कि उन्हें ये नशा था कि मैं कौन हूँ, और उस नशे और स्मृति के पक्के होने के आधार से उन्होंने जो कुछ भी किया वो हमारा नियम बन गया। और इसीलिए कहा जाता है कि अगर साकार में भी कुछ उल्टा हो जाए तो भी वो सुलटा हो जाएगा, क्योंकि जब हमारी स्मृति श्रेष्ठ है तो हमसे कोई भी कार्य उल्टा हो ही नहीं सकता।
तो आज जो बाबा ने हमें बताया है कि हम अथॉरिटी स्वरूप बने, अपने हर कर्म को, अपने हर बोल और हमारे संकल्पों को हम नियम बनाएं, उसके लिए हमें अपनी स्मृति को, श्रेष्ठ स्मृति को जागृत रखना है। सारा दिन हमारी स्मृति बदलती रहती है, लेकिन आज हम अटेंशन दें और बार-बार अपनी स्मृति को श्रेष्ठ बनाएं। ओम शांति।